हेलो गाइज, मेरा नाम है keval lahariya। आज का हमारा वीडियो प्रमुख शासक एवं उनके राज्यकाल। यह वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे हिस्ट्री के लिए और इस वीडियो का कुछ पैटर्न मैंने थोड़ा अलग बनाया है दोस्तों। मतलब इसलिए अलग क्योंकि आपको पूरे जो शासन है वो और उनके शासनकाल जो है वो याद नहीं रखने, मतलब बस आपको उनका सीक्वेंस याद रखना है। मतलब पहले कौन सा शासनकाल आया था, फिर कौन सा शासनकाल था, फिर कौन सा वंश था, फिर कौन सा वंश था और कितने सालों तक इन्होंने राज किया। तो फिर भी हम एक बार पहले उसका ब्लूप्रिंट देख लेते हैं, मतलब किस तरह से हमारा वीडियो होने वाला है। तो मतलब भारत जो ये देश है दोस्तों, पहले से मतलब बहुत लोगों के इसमें जीता आ रहा है। कोई लोग आक्रमण कर रहे हैं, कोई लोग भारत पे राज कर रहे हैं, ऐसे बहुत काफ़ी सालों से चलता रहा है। तो इसकी शुरुआत की गई थी दोस्तों सबसे पहले गुलाम वंश से। सबसे पहले शुरुआत की गई थी गुलाम वंश से। ये बात है 1100 से 1290 की, 1100 टू 1290। तो इससे पहले भी मैं बताना चाहूँगा एक ट्रिक है इसकी याद रखने की, G K T S L M S, G K T L S, G K T S L, यहाँ पे लिख लो एक बार, G K T S L M S M. तो ये अभी देखते रहेंगे दोस्तों हमें क्या कैसे क्या होने वाला है। ये कभी दिन ही खराब है शायद आज का, तो चलो क्या दिन खराब नहीं होता कभी भी। G G K T S L M S M. तो सबसे पहले था जी से गुलाम वंश, जी से गुलाम वंश, के से खिलजी, खिलजी वंश, जी से गुलाम, के से खिलजी, टी से तुगलक वंश, तुगलक, एस से सैयद वंश, एस से सैयद वंश, एल से लोधी वंश, एल से लोधी वंश, एम से मुगल वंश, एम से मुगल वंश, इसके बाद एस, ये जो एस है दोस्तों इससे सूरी वंश, एम से वापस मुगल वंश, ऐसे घूम के पूरा उस जगह तक वापस आता है दोस्तों। जी के गुलाम, खिलजी, तुगलक, सूरी, लोधी, मुगल, सूरी, ये एस सैयद है, सॉरी, ठीक है। तो इस तरह से घूम के हमारा वापस मुगल वंश पे आने वाला है और मुगल वंश के एंड में वापस से ब्रिटिशों का राज शुरू हो गया था। तो जो सबसे स्टार्टिंग की थी दोस्तों गुलाम वंश की जो बात है वो है 1100 की, 1100 से 1290 की। खिलजी वंश की जो बात है दोस्तों वो है 1200 की। तुगलक वंश है 1300, सैयद वंश है 1400, लोधी वंश की बात है 1500 साल में, सूरी वंश की बात है 1500 ही साल में, और मुगल वंश की भी बात है 1500 के साल में। और बस उसके बाद से मुगल वंश के काफ़ी ज़्यादा राजा हुए और उसके बाद सीधा ब्रिटिश हुए 1856 से। तो इस तरह हमारा वीडियो चलने वाला है 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1500, 1500 और ये 1800, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं हमारे मेन वीडियो के टॉपिक से।
हम्म, सबसे पहले दोस्तों गुलाम वंश की बात करेंगे हम। 1100 से ये वंश स्टार्ट हुआ था गुलाम वंश का। इसकी जो स्थापना मोहम्मद गौरी ने की थी। गुलाम वंश की स्थापना किसने की थी? मोहम्मद गौरी ने। ये गुलाम वंश की स्थापना की थी मोहम्मद गौरी ने कब? जब पृथ्वीराज चौहान पर आक्रमण किया था उसके बाद मोहम्मद गौरी ने स्टार्ट किया था। इसके बाद था कुतुबुद्दीन ऐबक, आराम शाह, इल्तुतमिश, रकनुद्दीन फिरोज शाह, रजिया सुल्तान। ये जो, जो शासिका थी एकमात्र मुस्लिम शासिका थी दोस्तों उस समय की। 1113, 1206, 1210, 1211, 1236, 1236। आपको ये ईयर याद नहीं करने दोस्तों, बस मैं जो कहानी बता रहा हूँ वो सुनते जानी है। रजिया सुल्तान के बाद मुइजुद्दीन बहरम शाह, मुइजुद्दीन बहरम शाह, अलाउद्दीन महमूद शाह, नसरुद्दीन महमूद, गियासुद्दीन बलबन, के खुसरो, मुइजुद्दीन कैकुबाद, शमु शमुद्दीन कैमुर्स, गुलाम वंश समाप्त। यहाँ तक चला दोस्तों गुलाम वंश। गुलाम वंश का टोटल शासनकाल था सत्तानवे वर्ष। गुलाम वंश का टोटल शासनकाल सत्तान सत्तानवे वर्ष था। और गुलाम वंश में टोटल जो राजा होके गए वो थे अब तक के दोस्तों टोटल तेरह तेरह शासक गुलाम वंश में थे। इसके बाद आया दोस्तों खिलजी वंश। जो आपने पद्मावत वगैरह मूवी देखी होगी उसमें जो खिलजी बताया दोस्तों वो खिलजी वंश थे, अलाउद्दीन खिलजी। बारह सौ से खिलजी वंश की स्टार्टिंग हुई थी 1290 से। इसमें सबसे पहले जो इसके इसकी जो नींव रखी थी वो रखी थी जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। फिर आए थे अलाउद्दीन खिलजी, शहाबुद्दीन उमर शाह, शहाबुद्दीन उमर शाह, शहाबुद्दीन उमर शाह, कुतुबुद्दीन मुबारक शाह, नसरुद्दीन खुसरो शाह, खिलजी वंश समाप्त। 1320 तक टोटल खिलजी वंश चला था दोस्तों, 1290 से 1320, 1290 से 1320। इसके बाद आए तुगलक। तुगलक वंश चला टोटल दोस्तों 1320 से 1414, 1320 से 1414 तक। गयासुद्दीन तुगलक प्रथम, मोहम्मद बिन तुगलक दूसरा, फिरोज शाह तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक, अब अबू बकर शाह, मोहम्मद तुगलक तीसरा, सिकंदर शाह पहला, नसरुद्दीन शाह दूसरा। इसके बाद नसरत शाह, नसरुद्दीन मोहम्मद शाह दूसरा दोबारा सत्ता पर, दौलत शाह, तुगलक वंश समाप्त। इनका टोटल शासनकाल चला दोस्तों चौरानवे वर्ष। इसके बाद है हमारा एस वाला जो था, एस से सैयद वंश। खिज्र खान ने इसकी स्थापना की थी। किसने? खिज्र खान ने। ये वंश चला 1414 से लेके चौदह सौ इक्यावन तक, चौदह से चौदह से लेके चौदह सौ इक्यावन तक। खिज्र खान, मुइजुद्दीन मुबारक शाह, मोहम्मद शाह चौथा, अलाउद्दीन आलम शाह, सैयद वंश समाप्त। अलाउद सैयद वंश समाप्त। शासनकाल चला दोस्तों, बहुत काफ़ी कम चला इनका, सैंतीस वर्ष। मतलब शासनकाल कम चलने का जो रीज़न होता है दोस्तों, काफ़ी अय्याश किस्म के राजा हो जाते हैं उस समय में, तो उनका ध्यान नहीं रहता राजपाट पे। इसके बाद आए दोस्तों लोधी वंश। मोदी नहीं, लोधी, लोधी वंश, एल से लोधी। लोधी वंश हमारा चला चौदह सौ इक्यावन से लेके तो पंद्रह सौ सत्रह तक। बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी दूसरा, इब्राहिम लोधी, इब्राहिम लोधी। पंद्रह सौ छब्बीस में लोधी वंश की स्थापना, सॉरी समाप्ति हुई। शासनकाल चला इनका लगभग पचहत्तर साल। इसके बाद है मुगल वंश। मुगल वंश काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रहा है इंडिया में। जब मुगल वंश एकदम स्टार्टिंग में आया था तो राणा संगा ने इन्हें बुलाया था दोस्तों। लोधी ने मतलब वो समय में बहुत ज़्यादा अति तिथे माते बोलते ना, एक मराठी में मन है, मतलब कोई भी चीज़ ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। तो जो मोहम्मद लोधी थे, जो ऊपर वाले वंश के लोधी, उन्होंने बहुत ज़्यादा ये मचा दी थी, मतलब औरतों के साथ बलात्कार करना, काफ़ी ज़्यादा मंदिरों को लूटना। तो इनको सहायता के लिए राणा संगा ने बाबर को बुलाया था। सहायता के लिए राणा संगा ने बाबर को बुलाया था। तो बाबर ने मुगल वंश की यहाँ पे भारत में वो स्थापना की थी, वो नींव रखी थी बाबर ने। तो उसी वजह से बाबर यहाँ पे आए थे भारत में। तो बाबर ने लोधी को हराया, उसके बाद राज करना शुरू किया। बाबर ने फिर अपनी गद्दी हुमायूं को सौंप दी, उनके बच्चों को, और फिर बाबर वापस चले गए। उनके जगह बाबर अफगानिस्तान से थे तो उनके जगह पे वापस चले गए। तो ये हुमायूं काफ़ी कम कम उम्र का होने की वजह से संभाल नहीं पाए गद्दी को, तो इसीलिए बाबर पे आक्रमण कर सूर्यवंश ने, शेरशाह सूरी ने आक्रमण कर अपनी सूर्यवंश की स्थापना की। शेरशाह सूरी, सूर्यवंश जो था दोस्तों पंद्रह सौ उनचालीस से पंद्रह सौ पचपन तक ही चला, ज़्यादा साल नहीं चल पाया। शेरशाह सूरी ने इसकी स्थापना की थी। इस्लाम शाह सूरी, महमूद शाह सूरी, इब्राहिम सूरी, फिरजुद शाह सूरी, मुबारक खान सूरी, सिकंदर सूरी। यहाँ पे सूर्यवंश का शासनकाल समाप्त। सूर्यवंश सोलह साल ही चल पाया बस, क्योंकि वापस से बाबर मुगल वंश को जाना था। अभी हुमायूं द्वारा वापस से सूर्यवंश पे आक्रमण किया गया, फिर से हुमायूं गद्दी पर बैठा, और फिर यहाँ से हुमायूं के बाद जलालुद्दीन अकबर, जहांगीर सलीम, शाहजहां, औरंगजेब, शाहजहां जो जिन्होंने ताजमहल बनाया वो, औरंगजेब जिन्होंने बीबी का मकबरा बनाया वो, शाह आलम पहला, बहादुर शाह, फारूख शियर, रईफुद्दरात, रईफुद्दौला, नेकुशियार, महमूद शाह, काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा है दोस्तों नाम लेने में। नेकुशियार, महमूद शाह, अहमद शाह, आलमगीर, शाह आलम, अकबर शाह, बहादुर शाह ज़फ़र, मुगल वंश समाप्त। यहाँ तक दोस्तों मुगल वंश चला। कहाँ मुगल वंश ने सबसे ज़्यादा राज किया भारत पे। उसके बाद दोस्तों मुगल वंश खत्म करके जो आई थी भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी, मतलब पूरे 315 साल तक मुगल वंश ने शासन किया। इसके बाद आई दोस्तों ब्रिटिश कंपनी। तो ब्रिटिश कंपनी के सबसे पहले जो शासक आए थे लॉर्ड कैनिंग, फिर लॉर्ड जेम्स ब्रून अल्गिन, फिर लॉर्ड जॉन लॉरेंस, फिर Lord Richard Mayo, Northbrook, Lutyens, Luton Lord, Lord John Ripon, Lord Dufferin, फिर लॉर्ड डलहौजी। कांग्रेस के समय लॉर्ड डफरिन थे सर। और बंगाल का जब विभाजन हुआ था जब लॉर्ड कर्जन थे, लॉर्ड कर्जन, ये कांग्रेस के समय डफरिन, ये कर्जन बंगाल विभाजन के तरफ, लॉर्ड विक्टर ब्रूस एल्गिन, बाकी जब शांत थे थोड़े। मिंटो, मिंटो के तरफ कौन सा तो भी समझौता हुआ था दोस्तों, लॉर्ड हार्डिंग्स। हार्डिंग्स के समय सबसे पहली रेलवे चली थी, लॉर्ड सॉरी डलहौजी के समय पर सबसे पहली रेलवे चली थी। Chelmsford, Isaac Reading, Irwin, Wellington, Linlithgow, Archibald Wavell, Lord Mountbatten, ये वो आदमी दोस्तों माउंट लॉर्ड माउंटबेटन जिन्होंने हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प की थी राज्य चलाने में। तो 90 वर्ष तक ये ब्रिटिश राज्य चला, इसके बाद ये राज, ये राज खत्म हो गया दोस्तों। इसके बाद आज़ाद भारत हो गया, भारत आज़ाद हो गया। अब से हम देखने वाले नीचे प्राइम मिनिस्टर। भारत के स्वतंत्र भारत के सबसे पहले प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, फिर थे गुलजारीलाल नंदा, जवाहरलाल नेहरू, नेहरू, गुलजारीलाल नंदा, लाल बहादुर शास्त्री, ये काफ़ी कम समय तक रहे दोस्तों। गुलजारीलाल नंदा, फिर वापस से गुलजारीलाल नंदा है, इंदिरा गांधी, मोरारजी देसाई, चरण सिंह, फिर वापस इंदिरा गांधी, फिर राजीव गांधी, Vishwanath Pratap Singh, Vishwanath Pratap Singh, Chandrashekhar, PV Narasimha Rao, Atal Bihari Vajpayee, Atal Bihari Vajpayee, H D Deve Gowda, I K Gujral, Atal Bihari Vajpayee, Manmohan Singh, Narendra Modi. बस अब तक तो नरेंद्र मोदी है ना दोस्तों। तो यहाँ तक ये वीडियो था हमारा दोस्तों जीके का। इसमें काफ़ी ज़्यादा बातें आपको याद ना रखते हो, बस इतनी चीज़ें याद रखनी है। जी जो वाली मैंने सबसे पहली ट्रिक बताई थी ना दोस्तों, G K T S L M S M, G K T S L M S M. G मतलब गुलाम वंश, के मतलब खिलजी वंश, टी मतलब तुगलक वंश, एस सैयद वंश, एल लोधी वंश, एम मुगल वंश, एस सूरी वंश, एम वापस से मुगल वंश, फिर ब्रिटिश। ये बात है दोस्तों 1100 की, 1200, 1300, 1400, 1500, ऐसे आपको इस तरह से बस याद रखना है। बीच वाले राजा कभी भी नहीं पूछे जाते हैं, बस आपको एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन के लिए मैंने उनके बस एक नाम बता दिए, तो आपको बस इतनी बातें याद रखनी है। G K T S L M S M, G K T S L M S M. Okay दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा वीडियो खराब।
समाप्त होता है। Thank you.